हलो प्रेंट्स कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे एक बर बिर से आप सब का आपके अपने यूटूब चैनल ग्यान रोची में बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त अंजु राजबूत और मेरा चाय नास्ता हो चुका है हम बैठे हुए हैं देखो बीटिया हमारे देवर की बीटिया आई है हमारे घर भूमने तो हम इसके साथ बैठे हुए हैं और इससे बाते करें आप लो भी इससे बाते करिए बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- कईलते हैं और वो कोरोना वैक्शन लगवाने के लिए घर के बांब सद्टी थोड़ी दूरी पर हॉस्पितल है तो वहां पर कोरोना की वैक्शन लग रही है तो मम्मी शेष्टरा में तो आपको घम हो तो दिक दूद स हम आपको स्द्टराम्स स recordings रहे घ्य whispering ममी को प्लांट भी दे देंगे सदा बाहर के तो वो अपना ले जाकर अपने गंबले में लगा लेंगी अगर आपके पाल सदा बाहर का प्लांट नहीं है तो आप उसको जरूर लगाएं ये प्लांट बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होता है हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द है अगर किसी को सूगर की बीमारी है तो सदा बाहर की पतियां से रोद सुबा खाली पेट चबाने से सूगर की बीमारी भी खतम हो जाती है तो ये सुगर के लिए बहुत अच्छा है तो आप लोग इस पेड़ को जरूर लगाए अपने घर में और फूलों के लिए भी अच्छा है आपको रोज फूल मिलते रहेंगे और अगर आपके घर में किसी को सुगर है तो आप इसकी पतियां आप उनसे बोलिए कि इसकी दो पतियां रूस खाली पेड़ चबाएंगे तो सुगर खतम हो जाएगी सुगर की बिमारी बिल्कुल खतम हो जाएगी तो आप लोग इस पेड़ को जरूर लगाएं और ये कैसे भी फोड़ी से देख रेक करने पर भी ये पेड़ अच्छे से चलता है तो चलिए हम आपको दिखाते हैं सदा बाहर और ममी के लिए भी सदा बाहर के पेड़ हम उखाड़ के ममी को दे रहते हैं तो हम आ गए हैं अपने छट पे और अब हम ममी को अपने सारे प्लांट दिखाएंगे तो देखिए हम अपने छट पे टहल रहे हैं और ममी को भी पूरा दिखा रहे हैं सिस्टर भी हमारी आई है साथ में यह दिए हमारी सिस्टर है पीछे तो हमने बिटिया से बोल दिया है सदा बाहर के पेड़ निकालने के लिए तो बिटिया सदा बाहर के पेड़ निकालेगी और हम सब लोग पैठे छट पे खड़े हुए हैं टैल रहे हैं तो बिटिया सदा बाहर के पेड़ निकाल रही है ये देखिए हमारे गमले में छोटे छोटे कितने धेड़ सारे सदा बाहर के प्लांट निकले हुए है तो और प्लांट है हमारे जो बड़े हैं तो वो हमने गमले में लगा रखे हैं उसमें फूल भी आते हैं तो ये हम हमारे जो छोटे-छोटे से प्लांट हैं तो ये हम उखाड के मम्मी को दे देंगे तो मम्मी हमारी पूरी चत गूम रही है देख रही है कौन-कौन से प्लांट हमारे घर में लगे हुए है ये आयुश्मान है ये नानी के पीछे-पीछे लगे हुए है ये नानी के साथ जाना चाहे रहे है ये देखिए मावसी सेल्फी ले रही है इनको हमारा गार्डन बहुत पसंद आया है तो यह सेल्फी ले रही है तो बिटिया अपना पेड़ निकालने में लगी हुई है तो मैंने बिटिया से बोल दिया है कि बड़े बड़े प्लांट थोड़ा निकालना ताकि नानी लगाएंगी तो अच्छे से लग जाएंगे छोटे पेड़ जदर हो सकता है ना लग पाएं तो मैंने जो बड़े बड़े प्लांट अच्छे प्लांट जो मुझे दिखाई दे रहे हैं वहीं प्लांट हम निकाल रहे है तो देखे बिटिया इसको निकाल रही है थोड़ा मिटी सुखी है तो उखाडने में थोड़ा सा प्राब्लम हो रही है खुर्पी हमारी मिल नहीं रही है खुर्पी यहीं छटी पे थी लेकिन पता नहीं कहा है किसी कमलेमले मिल्दभी होगी सायद मिल नहीं पाई है तो ममी को वैक्सिन लग चुकी है और ममी आई थी सुबा ग्यारा बजे और आप बज रहे हैं चार साम के तो आप ममी घर जा रही है तो आउसमान भी तयार हो गए है वो भी जा रहे हैं तो आप सब लोग देखिए बहुत दिनों के बाद आज ममी घर आई थी और जैसे काफी दिनों के बाद आई थी वैसे आज थोड़ा सा टाइम भी दिया है हमें आज 11 बजे से 4 बजे तक हमारे साथ रहीं तो हमको बहुत अच्छा लगा बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुस हुए तो आईसमान हमारे जिद कर रहे थे नानी को रोक रहे थे लेकिन नानी थोड़ा सा नहीं रुक पाई है घर पे उनके भी काम है बिजी है वो भी तो नहीं रुकी हैं तो आयसमान बोल रहे हैं कि मम्मी हम सटड़े संड़े नानी की घर में रहेंगे हम जा रहे हैं तो जबरजस्ती जिद करके उन्होंने पापा को मना लिया है तो वो जा रहे हैं तो मम्मी भी जा रही है अब तो आयसमान हमारे पुरी तरह से तयार हुए हैं तो इन अपने बाल भी उल्टे तरफ से खीच रखे हैं इन्होंने इन्होंने मुझसे कंगा भी नहीं करवाया है बोले हैं नहीं मैं अपने हां से तयार हूँगा तो यह अपने हां से तयार हुए हैं और ठीक से इन्होंने बाल बाल भी नहीं खीचे हैं उल्टी साइट से इन्होंन कंगी की हुई है और नानी के साथ जा रहे हैं तो ममी चली गई है और हम भी जा रहे हैं फिर मिलेंगे बाई बाई